चपला की चंचलता लेकर अंबर की ले अतुल उडान, साघर की गहराई लेकर हुआ डॉक्टर मिनी का निर्मान। डॉक्टर मिनी को एक्स्प्लेन करने के लिए ये तीन जादुई शब्द हैं। अनकंट्रोलेबल, स्ट्रॉंग और ड्रिबल। कम लेकिन मीठा बोलने वाली डॉक्टर मिनी, दुनिया को बदलने वाले विचार रखती हैं। ये बैंगलॉर में जन्मी और समाज सिवा का सपना लेकर हैदराबाद में पली बढ़ी। अपने सपने पूरे करने के लिए इन्होंने मेडिकल प्रफेशन चुना। लाखों लोगों को मुस्कान देने के लिए इन्होंने डेंटल सरजरी में ग्रेजुएशन की। सन 2012 से ये मुंबई के दो नामी हॉस्पिटल हैं। बाई जरबाई वाडिया हॉस्पिटल फोर चिल्डरन और नौरोश जी वाडिया मैटरिली हॉस्पिटल में CEO की पोस्ट पर है। और आपको बता दें कि नौरोज जी वाडिया मेटरिनिटी हॉस्पिटल में देश का सबसे बड़ा नियो नेटल इंटेंसिव केर यूनिट है, जिसमें 110 बेड्स हैं और 28 से अधिक सब स्पेशैलिटीज के डॉक्टर बच्चों का इलाज करते हैं। हाल ही में इनके नेत्रित्व में अस्पताल में ही एक Human Milk Bank और कई विकलांग और दृष्टी ही बच्चों के लिए एक क्लिनिक शुरू किया गया। और इसी साल जनवरी में इन्होंने कम पीस वाला IVF क्लिनिक भी शुरू किया है। क्या बात यह सब इनके लिए आसान नहीं थ डॉक्टर मिनी के नुसार आज के दौर में एक महिला का डॉक्टर होना आम बात है परन्तु आज से करीबन 30 साल पहले ये प्रोफेशन पुरुष प्रदान ही था। हालागे आज भी 66% डॉक्टर्स पुरुषी हैं फिर भी महिलाएं अब पीछे नहीं है और इनका का श्रे अपने परिवार एवन मित्रों के सहयोग को देती है तो कि इनके बिना डॉक्टर मिनी के लिए पारिवारिक और प्रोफेशनल जिम्मेदारियों को एक साथ पूरा करना असंभाव साही होता है डॉक्टर मिनी को स्वास्य सेवाओं के क्षेतर में 40 प्रतिष्ठित राष्ट्रिय और अंतरराष्ट्रिय पुरुस्कार मिल चुके हैं जिनका श्रे ये अपने प्रोफेसर श्री राम मूर्ती जी को देती है आज के युवाओं और उभरती प्रतिभाओं के लिए डॉक्टर मिनी का संदेश है कि परिश्रम करने वालों की कभी हार नहीं होती कितनी भी कठिनाईयां आए करमवीर की तरह बढ़ते चलो चरित्र, द्रडता और परिश्रम ही सफलता की कुंजी है अतहे भल की चिंता किये बगैर अपना कर्म करते रहो डॉक्टर मिनी बोधनवाला महिला शक्ती का एक सजी उधारन है उनकी उपलब्दियों की गाथा प्रेड़ना दायक है और इसी कारण इसे राश्टर की हर महिला तक पहुँचाने की जरूरत है सक्सेस के सही माइने क्या है आईए जाने स्वेम दॉक्टर मिनी बोधनवाला से सक्सेस्ट एपन्गर्स सक्सेस्ट इसनत इंगर्ड शेय काareth after 30 years of building on the never say die spirit if there is one thing that I am essentially proud of is the plan with which women doctors are leading the healthcare in India I have learned people will forget what you say they will forget what you do but they will often remember how you make them feel bringing smiles to 3 lakh faces a year and winning 40 prestigious national and international awards in healthcare I am not done as yet I was unstoppable not because I didn't have failures or doubt but because I continued on despite them and my journey still goes on the music the music the music झाल झाल